सिक्किम मौसम विभाग के अधिकारी गोपी नात रहा ने कहा कि अगले कुछ दिनों में सिलिगुडी में काफी गड्मी होगी पिछले दो दिनों से जानलेवा धोग उस समभरी गड्मी से जीवन अस्तवेस्थ हो गया है बताये गया है कि अगले कुछ दिनों तक ऐसे ही भिश्यन गर्मी रहेगा कल सिलिगुडी में अधिक्तम तापमान 38.1 डिग्री रहा जो समानी से करीब 4 डिग्री अधिक है जो कि इस साल का ही रिकॉर्ड तापमान है आज भी सिलिगुडी में तापमान 38.1 डिग्री के आसपास रहा हाला कि 8 और 9 अगस्त को पहार सिलिगुडी संदगन अंचलो में बारिस की संभावना है लेकिन भारी बारिस की संभावना नहीं है सिक्किम मौसम विभाग के अधिकारी कोपेनात रहा ने कहा कि मौसम ट्रफ उतर बंगाल के उपर से गुजरने के कारण आसमान में बादल छाय हुए थे और बारिस भी अच्छी हुई थी लेकिन पिछले 3-4 दिनों में मौसम ट्रफ समानने हो गया है इसलिए आसमान साफ हो गया है और बारिस की मात्रा कम हो गई है बारिस